Hello good morning guys, आपका POLYNOMIAL का नेक्स्ट वीडियो आ गया है। इससे पहले ऑलरेडी हम एक वीडियो POLYNOMIAL का अपलोड कर चुके हैं। क्लास 10th का POLYNOMIAL का एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, जिसमें हम आपको POLYNOMIAL किसको कहते हैं, POLYNOMIAL क्या होता है, उसके क्या क्या टाइप्स होते हैं, टर्म के बेसिस पर, डिग्री के बेसिस पर, डिग्री किसको कहते हैं, ये सारा एक एक चीज़ हम आपको इससे पहले वाले वीडियो में अच्छे से समझा चुके हैं, काफ़ी डीपली समझाया है। ठीक है, अगर आप नहीं देखे हैं तो जाकर के देख सकते हैं। ये आपका नेक्स्ट वीडियो है। इस वीडियो में हम आपको POLYNOMIAL के ज़ीरोज़ के बारे में बताएंगे कि POLYNOMIAL का ज़ीरोज़ क्या होता है, ज़ीरोज़ कहते किसको हैं, ज़ीरोज़ को हम लोग कैसे फाइंड करेंगे, फाइंड करने का तरीका क्या है और कैसे आप पहचानिएगा कि किस POLYNOMIAL में कितने ज़ीरोज़ होंगे सिर्फ उसका POLYNOMIAL को देख करके। ठीक है, तो चलिए बिना देर किए स्टार्ट करते हैं। POLYNOMIAL में हम लोग, जैसा कि आप जानते हैं कि ये जो आपको स्टार्टिंग में ये जो दिख रहा है, इसके बारे में ऑलरेडी हम फर्स्ट वीडियो वाले क्लास में हम ले चुके हैं। पहला क्लास जो पहला वीडियो था उसमें हम इसके बारे में बता चुके हैं कि POLYNOMIAL के जो टाइप्स किसके बेसिस पर, डिग्री के बेसिस पर। डिग्री के बेसिस पर कौन कौन से टाइप्स होते हैं, तो constant polynomial, linear polynomial, quadratic polynomial, cubic polynomial, biquadratic, zero, ये सब के बारे में हम डिटेल में बात कर चुके हैं आप लोगों से। ठीक है, तो हम आज पढ़ेंगे इसके बारे में, zeros of polynomial. Zeros of polynomial क्या होता है, तो ज़ीरोज़ ऑफ POLYNOMIAL किसको कहते हैं, तो कोई भी POLYNOMIAL मान लेते हैं कि कोई एक POLYNOMIAL आपको दिया गया है, ठीक है, कोई एक polynomial x² plus 5x plus 6 कोई एक POLYNOMIAL आपको दिया गया है। ठीक, तो इस POLYNOMIAL का आपको ज़ीरोज़ पूछ रहा है। ज़ीरोज़ का मतलब क्या होता है, ये मतलब इस POLYNOMIAL के जो वेरिएबल हैं, वेरिएबल किसको कहते हैं हम आपको बता चुके हैं। वेरिएबल जो x होता है, ठीक है, जिसका वैल्यू चेंज होता है उसी को हम लोग वेरिएबल कहते हैं। तो इस POLYNOMIAL के x के कौन कौन से वैल्यू आप इसमें पुट कीजिएगा जिसके पुट करने से आपका जो आंसर है वो ज़ीरो आ जाएगा। ठीक है, इसी को हम लोग कहते हैं, उसी वैल्यू को हम लोग क्या कहेंगे, ज़ीरोज़ ऑफ POLYNOMIAL कहेंगे। मतलब ये polynomial x² plus 5x plus 6 जो आपको दिया गया है, इस POLYNOMIAL में x का कौन कौन सा वैल्यू हम इस यहाँ पर पुट करें कि आपका जो इस वैल्यू को इस इक्वेशन में पुट करने पर आपका जो आंसर है वो ज़ीरो आ जाए। ठीक है, तो जो जो वैल्यू इसको पुट करने पर आंसर ज़ीरो आएगा वो सभी जो होंगे वो इस POLYNOMIAL के ज़ीरोज़ कहलाएंगे, ज़ीरोज़ ऑफ POLYNOMIAL. ठीक है, देखिए यहाँ लिखा हुआ भी है कि the zeros of a polynomial is the value of x, x का वह value for which the value of polynomial become zero.
ठीक है, तो x का वह वैल्यू जिस वैल्यू को जब हम पॉलिनोमियल fx में लिख रखें तो वो पूरा की पूरा क्या हो जाए, उसका वैल्यू ज़ीरो हो जाए। ठीक, तो ऐसे पॉलिनोमियल, ऐसे वैल्यू को हम लोग क्या कहेंगे, जीरोज ऑफ पॉलिनोमियल। ठीक है, अब रही बात कि अब किसी इक्वेशन, कोई इक्वेशन अगर आपको दे दिया गया है और इसका आपको कह रहा है इसका वैल्यू निकालिए, वैल्यू कैसे निकालेंगे। ठीक है, तो आप ऑलरेडी 9th class में पढ़ चुके हैं, 9th में हम डिटेल में आपको सब बता चुके हैं कि पॉलिनोमियल के ज़ीरोज़ कैसे निकाले जाते हैं। ठीक है, इसको मिडिल टर्म को स्प्लिट करके, ठीक है, x² plus 5x plus 6 को आप क्या करेंगे, इसके मिडिल टर्म को स्प्लिट करेंगे, मतलब उसको तोड़ेंगे, स्प्लिटिंग मेथड यूज़ करेंगे। 9th class में ऑलरेडी आप पढ़ चुके हैं। ठीक, तो स्प्लिट कैसे करते हैं इसको हम डिटेल में बताए हुए हैं, क्या क्या तरीका है, किस तरीके से स्प्लिट करेंगे। तो देखिए यहाँ हमने x² plus 5x plus 6 को जब हमने स्प्लिट किया फैक्टराइज करने के लिए, तो आपका क्या आया, x² plus 3x plus 2x plus 6। मतलब इस 5x को इस तरीके से तोड़ना है कि ताकि जोड़ने पर कितना आए, 5x आए। ठीक है, 5x को ऐसे दो नंबर में तोड़ना है ताकि जोड़ने पर 5x आए और मल्टीप्लाई करने पर इन दोनों का मल्टीपल आए। मतलब इधर 6 है, इधर x² के साथ कौन सा नंबर है, 1 छिपा हुआ 1, मतलब ये वाला नंबर x² के बगल में जो नंबर होंगे वो, और इधर कांस्टेंट नंबर, इन दोनों का मल्टीपल मल्टीप्लाई करने पर इन दोनों का मल्टीपल है। ठीक है, इसी तरीके से तोड़ा जाता है। खैर इसके बारे में हम डिटेल में आपको पिछले वीडियो में बता चुके हैं, क्वाड्रेटिक वाला वीडियो जाके देखिए, उसमें आपको मिल जाएगा। ठीक, तो हमने क्या किया, 5x से तोड़ दिया 3x plus 2x में, तो 3x plus 2x मिलके क्या हो गया, 3 2 5x हो गया, और मल्टीप्लाई भी करिएगा तो कितना आएगा, 3 2 6x square आ जाएगा। ठीक है, तो x² plus 3x plus 2x plus 6। अब हम क्या करेंगे, इसका ग्रुपिंग कर देंगे। x² plus 3x को एक साथ ले लो और 2x plus 6 को एक साथ ले लो। ठीक है, तो ग्रुपिंग करके हम क्या करेंगे, इन दोनों में से हमने x common निकाल लिया। देखिए इधर भी x² है, इधर भी x है, तो हमने कॉमन निकाल लिया, इधर x common निकाल लिया, तो बचा क्या, x plus 3 बचा। अब देखिए प्लस 2x plus 6 है, तो 2x plus 6 में से हमने क्या कॉमन निकाल लिया, 2 कॉमन निकाल लिया। तो जब 2 कॉमन निकाला तो बचा क्या मेरे पास, तो x plus 3 यहाँ पर बच जाएगा। समझ में आ रहा है ना, तो x plus 3 बच गया। तो अब देखिए इधर भी x plus 3 है, इधर भी x plus 3 है, तो दोनों तरफ जब x plus 3 common आ रहा है तो x plus 3 को बाहर निकाल देते हैं, जो बच जाता है नंबर उसको अलग लिख लेते हैं x plus 2। ये दोनों किसके इक्वल है, 0 के इक्वल है, तो इन दोनों को हम एक एक बार 0 के इक्वल कर देंगे। x plus 3 बराबर 0, तो जब x plus 3 बराबर 0 करिएगा तो x बराबर कितना आ जाएगा, -3। और फिर एक बार x plus 2 को 0 के इक्वल करेंगे तो x plus 2 बराबर 0, तो x बराबर कितना आ जाएगा, -2 आ जाएगा। ठीक है, तो इसके बारे में डिटेल में हम आपको बना करके इसलिए नहीं समझा रहे हैं क्योंकि ऑलरेडी हम इसको बता चुके हैं डिटेल में।
इस टॉपिक्स को, ठीक है। अगर आप देखना चाहते हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाएं, क्लास 10th का क्वाड्रेटिक इक्वेशन का वीडियो प्लेलिस्ट खोलें और उसमें आपका जो हाफ एन आवर का जो पहला वीडियो होगा क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, उसमें जा कर के देखें, काफ़ी अच्छे से स्प्लिट करने का तरीका आपको बताएं पूरा डिटेल में, ठीक है। चलिए, तो हमने स्प्लिट किया तो मेरा x का वैल्यू क्या क्या आ गया, -3 और -2। मतलब इस इक्वेशन, इस POLYNOMIAL का जो जीरोज होगा वो कौन कौन होगा, -3 होगा और आपका -2 होगा। मतलब इन दोनों वैल्यू में से किसी भी वैल्यू को जब आप इस इक्वेशन में पुट कीजिएगा ना तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, 0 आ जाएगा। इसी को हम लोग जीरोज ऑफ POLYNOMIAL कहते हैं। अब समझ में आ गया, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। जीरोज ऑफ POLYNOMIAL किसको कहेंगे, क्लियर हो गया। अब आइए आगे हम लोग देखते हैं। Polynomial of degree n has almost n number of zeros। अब रही बात कि अगर हम आपको कोई POLYNOMIAL दे दें तो आप कैसे पहचानिएगा कि ये POLYNOMIAL में कितने जीरोज होंगे, किस POLYNOMIAL के कितने जीरोज होंगे। तो याद रखिएगा, पहचानने का सबसे आसान तरीका होता है कि उस POLYNOMIAL की डिग्री आप देखें कि उस POLYNOMIAL की डिग्री कितनी है, ठीक है। और आप ऑलरेडी जानते हैं कि किसी भी POLYNOMIAL की जो डिग्री होती है वो क्या होती है, तो उस POLYNOMIAL का जो हाईएस्ट पावर होता है वही उसकी डिग्री होती है। तो जैसे क्वाड्रेटिक POLYNOMIAL की डिग्री क्या होगी, तो आप जानते हैं कि क्वाड्रेटिक POLYNOMIAL जो होता है किसको कहते हैं, वैसा POLYNOMIAL जिसका हाईएस्ट पावर जो है, जिसका हाईएस्ट पावर 2 है वो क्या कहलाएगा, क्वाड्रेटिक POLYNOMIAL कहलाएगा। क्यूबिक POLYNOMIAL किसको कहेंगे, तो वैसा POLYNOMIAL जिसका हाईएस्ट पावर मतलब जिसकी डिग्री क्या है 3 हो, तो वो क्यूबिक कहलाएगा। बाई क्वाड्रेटिक क्या होगा, जिसका हाईएस्ट पावर 4 हो मतलब जिसकी डिग्री 4 हो, तो वो बाई क्वाड्रेटिक कहलाएगा। तो अगर हम आपको कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे दिए और हमने आपसे कहा कि बताइए इसमें कितने जीरोज होंगे, इस POLYNOMIAL के टोटल कितने जीरोज होंगे, मतलब इस POLYNOMIAL में x के टोटल कितने वैल्यू होंगे जिस वैल्यू को आप अगर पुट करें उस इक्वेशन में तो आंसर 0 आ जाए, इसी को हम लोग कहते हैं उस POLYNOMIAL का जीरोज, ठीक है। तो आप कैसे पहचानिएगा, तो उसके डिग्री से पहचानिएगा, ठीक है। इसका जो हाईएस्ट पावर जो डिग्री होगी वही क्या होगा, उसका नंबर ऑफ जीरोस बताएगा। तो क्वाड्रेटिक POLYNOMIAL की हाईएस्ट डिग्री कितनी होती है, 2 होती है, तो इसीलिए नंबर ऑफ जीरोस भी इसके कितने होंगे, 2 होंगे, ठीक है। उसी तरीके से क्यूबिक POLYNOMIAL की डिग्री कितनी होती है, 3 होती है, तो नंबर ऑफ जीरोस भी इसके कितने होंगे, 3 होंगे, ठीक है। बाई क्वाड्रेटिक की डिग्री कितनी होती है, 4 होती है, तो इसीलिए इसके भी number of zeros, total number of zeros कितने होंगे, 4 होंगे। क्लियर है। तो जितनी डिग्री उतने उसके जीरोज होंगे। मतलब बाई क्वाड्रेटिक, जैसे ये इक्वेशन हमने दिया 5x का पावर 4 प्लस 6x square plus 4, ठीक है। तो ये एक बाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। तो इसके टोटल कितने ऐसे x के वैल्यू होंगे जिस वैल्यू को आप पुट कीजिए तो आंसर 0 आ जाए। तो इसकी डिग्री 4 है, तो मतलब नंबर ऑफ जीरोस कितने होंगे, 4 होंगे। 4 जीरो कहने का मतलब कि x का 4 ऐसा ऐसा वैल्यू आपको मिलेगा कि जिस चारों वैल्यू को जब आप इस इक्वेशन में पुट कीजिएगा तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, 0 आ जाएगा। यही कहने का मतलब हुआ, Number of zeros. Clear है, समझ में आ गया? तो चलिए, तो यहाँ पर देखिए नोट में लिखा हुआ है if x equal to a is zeros of polynomial f x then f a equal to 0। मतलब सीधे सीधे कि x का कोई वैल्यू अगर है a, x का कोई वैल्यू 2 3 4 5 कुछ भी है, वो अगर बता रहा है कि वो उस POLYNOMIAL का जीरोज है, तो सीधे सीधे जब उस a value को, मतलब उसी वैल्यू को, x के उस वैल्यू को जब आप इस इक्वेशन में पुट कीजिएगा तो आपका आंसर 0 आ जाएगा। वही चीज़ यहाँ पर नोट में लिख करके दिया हुआ है, ठीक है, जिसको हम ऑलरेडी आपको कई बार बता चुके हैं। जैसे एक क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है, एक क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। If zeros of polynomial p x equal to इतना दिया हुआ है, ठीक है, are the HCF of इतना एंड इतना, तो then find the value of k। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा हुआ आया हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है कि अगर एक POLYNOMIAL पी एक्स है, ठीक है, इस POLYNOMIAL पी एक्स का जो जीरो है वो जीरो कौन है, तो कह रहा है कि HCF of इतना एंड इतना, मतलब 6 और 12 का जो HCF आपका आएगा ना, वही उसका उस पे जीरोज होगा किसका, इस POLYNOMIAL का। इस POLYNOMIAL का जीरोज कौन होगा, तो 6 और 12 का जो HCF आएगा, 6 और 12 का जो आपका HCF आएगा वो क्या होगा, इसका जीरोज कहलाएगा। तो आपको क्या करना है कि k का वैल्यू निकालना है। तो कुछ नहीं करेंगे, पहले 6 और 12 का HCF आप निकाल लो। तो आपको मालूम है, आप मुंह से निकाल सकते हो कि 6 और 12 का HCF कितना होगा, 6 होगा, ठीक है। तो HCF मतलब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, ठीक है। HCF किसको कहते हैं, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, मतलब 6 का HCF निकाल लो आप, पहले 6 का फैक्टर आप निकाल लो। HCF कैसे निकालते हैं, तो 6 का फैक्टर निकाल लो। 6 का फैक्टर कहने का मतलब कि 6 किस किस टेबल से कट सकता है, तो 1 से, 2 से कटेगा, 3 से कटेगा, और उसके बाद आपका सीधे सीधे 6 से कटेगा, ठीक है। 1 से कटेगा, 2 से कटेगा, 3 से कटेगा, 6 से कटेगा। फिर उसके बाद 12, 12 किससे किससे कटेगा, तो 1 से, 2 से, 3 से, 4 से, उसके बाद 6 से कटेगा, उसके बाद 12 से कटेगा, ठीक है। तो अब इसमें पूछ रहा है कि इन 6 और 12 में सबसे छोटा कौन सा ऐसा नंबर है जो दोनों में कॉमन आ रहा, तो दोनों में नहीं, सबसे बड़ा कह रहा है, सबसे हाईएस्ट HCF है ना, तो HCF मतलब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, तो सबसे बड़ा ऐसा कौन सा नंबर है जो दोनों में कॉमन आ रहा है। देखिए 6 सबसे बड़ा है जो इसमें भी है और इसमें भी है, तो इसीलिए इसका HCF क्या हो जाएगा, 6 हो जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग HCF निकालते हैं। तो हम क्या करेंगे, पहले इसका HCF निकाल लिए, 6 और 12 का HCF कितना हो गया, 6। तो क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि इस POLYNOMIAL का जीरो कौन होगा, तो इस दोनों का HCF होगा। तो HCF हमने 6 निकाला, मतलब इस POLYNOMIAL का जीरोस कौन सा आ जाएगा, 6 हो जाएगा, ठीक है। POLYNOMIAL, इस POLYNOMIAL का जीरोस क्या होगा, 6 होगा। जीरोस कहने का मतलब कि इस POLYNOMIAL में x के जगह पर जब आप 6 पुट कीजिएगा, इसको, इस वैल्यू को पुट कीजिएगा, तो आपका ये पूरा की पूरा px जो होगा वो 0 के इक्वल हो जाएगा।
क्लियर है, यही कहना चाह रहा। तो सीधे सीधे हम क्या करेंगे, f x equal to P x equal to कितना है, x इतना है, तो हम पी एक्स के जगह पर हम क्या करेंगे, 6 वैल्यू पुट कर देंगे। तो f6 बराबर कितना हो जाएगा, 0 हो जाएगा। तो यहाँ जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ आप क्या कीजिए, 0 पुट कर दीजिए, ठीक है। तो x square minus 8x plus के बराबर 0 होगा, ठीक है। तो आप क्या कीजिए, x के जगह पर 6 पुट कर दीजिए, तो 6 का स्क्वायर 6x का स्क्वायर 6x square हो जाएगा, माइनस 8 इंटू 6 हो जाएगा, प्लस के हो जाएगा, बराबर कितना हो गया, 0 हो गया, ठीक है। तो 6 का स्क्वायर 36 माइनस 8 6 the 48 plus के बराबर कितना हो गया, 0, ठीक। तो अब आप क्या कीजिए, 36 माइनस 48 जब सॉल्व कीजिएगा तो आपका कितना आ जाएगा, 12 आएगा। तो माइनस 12 आएगा, तो माइनस 12 प्लस के बराबर 0, तो के बराबर आपका कितना हो जाएगा, 12, माइनस 12 प्लस के बराबर कितना है, 0, तो के बराबर कितना हो जाएगा, तो माइनस 12 इधर आएगा तो प्लस 12 हो जाएगा, तो के बराबर आपका क्या आ गया, 12 आ गया। क्वेश्चन काफ़ी अच्छा था, बस क्वेश्चन को आपको समझने भर की देरी थी इसको बनाना कैसे है, समझ में आ गया। तो हमने क्या किया, इन दोनों का HCF निकाल लिया, जो HCF आया वो HCF इन लोगों का 0 हो गया, इसको इक्वेशन का 0 हो गया, ठीक है। मतलब इस 6 के इस इक्वेशन में जब 6 पुट कीजिएगा तो आपका जो इक्वेशन होगा वो 0 के इक्वल होगा, हो जाएगा। तो हमने क्या किया, इस इक्वेशन को 0 के इक्वल करके इसके जगह पर 6 पुट कर दिया x की जगह पर। तो ये जब x की जगह पर 6 पुट किया तो आपका k का मान यहाँ से निकल के आ गया। क्लियर है, समझ में आ गया कैसे बना, ठीक है। तो मतलब इस POLYNOMIAL के ज़ीरोज़ आपको समझ में आ गए कि ज़ीरोज़ किसको कहेंगे, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट क्लास में हम लेकर के आएंगे कि ज़ीरोज़ का रिलेशन देखेंगे, ठीक है। कोफिशिएंट और ज़ीरोज़, इन लोगों का रिलेशन क्या क्या होगा, इन लोगों के बीच क्या क्या रिलेशन होता है। जैसे हमको मेनली अभी किसके बारे में पढ़ना है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। इस POLYNOMIAL चैप्टर में आपको सिर्फ और सिर्फ क्वाड्रेटिक POLYNOMIAL के बारे में पढ़ना है, ठीक है। तो क्वाड्रेटिक POLYNOMIAL में टोटल कितने रूट होते हैं, 2 रूट होते हैं। डिग्री 2 है तो 2 रूट होंगे। तो वो 2 रूट कौन कौन होते हैं, अल्फा और बीटा होते हैं। हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे अल्फा और बीटा का क्या रिलेशन होता है कोफिशिएंट के साथ, ठीक है। डिटेल में चर्चा करेंगे इसके बारे में। चलिए, तो आज का वीडियो यहीं ख़त्म होता है। अगर वीडियो पसंद आ रहा, अच्छा लग रहा, अगर समझाने का तरीका आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्त लोगों को शेयर करें और प्लीज़ जो अपनी फीडबैक्स है, जो कमेंट है वो हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, ठीक है। Thank you, thank you.